नमस्कार, MV Health Tips channel में आपका स्वागत है यह नुसका बहुती असरकारक और अचूक नुसका है दोस्तो हमारी आँखें हमारे शरीर का एक अनमोल हिस्सा है दिन में होने वाली 90% किरियां हम अपनी आँखों से ही देखते हैं और उनको महसूस करते हैं दोस्तो बढ़ती उम्र के साथ-साथ, हमारी आँकों की रोशनी भी धीमी होने लग जाती है। जो की एक आम बात है। लेकिन आँखों की रोशनी कम होने के और भी बहुत से कारण हो सकते हैं। दोस्तो अगर आप चश्मे से परेशान हैं और आप अपनी आंखों की रोष्टनी दुबारा पाना चाहते हैं तो दोस्तो आप ये वीडियो सही देख रहे हैं आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि कैसे आप पा सकते हैं आँखों की रोशनी और चश्मे या लेंज से छुटकारा दोस्तो आज हम जिस नुस्के की बात कर रहे हैं उस नुस्के के परियोग से आपके आँखों की रोशनी 97% बढ़ जाएगी और फिर आपको कोई भी चश्मे या लेंज की जरूरत नहीं पड़ेगी और दोस्तो जो मैं नुस्का आपको बताने जा रहा हूं यह बनाना भी बहुत आसान है तो आईए दोस्तो जानते हैं इस नुस्के के लिए परियोग होने वाली सामगरी पहला है केसर दूसरा एक गिलास साधार्ण पानी बस यही दो चीजों की बस इन दो चीजों के माद्यम से आप अपने आँखों की रोशनी बहुत अच्छे से और फिर से पा सकते हैं दोस्तो आपको एक छोटी चुटकी केसर लेनी है और आपको मैं बता दूँ कि इस विदी को आपको तयार कैसे करना है आपको सिर्फ केसर की चाय बनानी है सबसे पहले आपको पानी उबाल लेना है और उसमें केसर को डाल देना है अगर आप चाहें तो अपने स्वाद के नुसार उसमें शहद भी आप डाल सकते हैं दोस्तों, रात को सोने से पहले आपको केसर की चाई पीने से इतने असरकारक आँखों के प्रती फायदे मिलेंगे जिसका आप सोच भी नहीं सकते जी हाँ इसमें ज्यादा कुछ नहीं करना है केवल आपको एक चुटकी केसर उबलते हुए पानी में डालनी है और आपको चाय बनानी है अगर आप चाहें कि आपको स्वाद के नुसार अगर उसमें आप मीठा करना चाहते हैं तो उसमें थोड़ा शहद मिला सकते हैं और वो केसर की चाह आप जैसे पीएंगे आपकी आँखों की रोशनी बढ़ती चली जाएगी और ये केसर की चाह पीने से ना सिर्फ आपकी आँखों की रोशनी बढ़ेगी बलकि गठिया और आपके जोड़ों के दर्द में भी आपको आराम मिलेगा आपका अच्छा कॉलेस्टरोल बढ़ेगा और बैड कॉलेस्टरोल खत्म हो जाएगा और इस केसर की चाय से आपके खून की भी सफाई होगी अगर आप केसर की चाय का नियमित उप्योग करते हैं तो आप हार्ट अटेक जैसी भेंकर बीमारियों से भी चुटकारा पा सकते हैं दोस्तो आप इस जानकारी को समाज में अधिक से अधिक शेयर करें इससे जो भी इस समस्या का सामना कर रहे हैं वो भी इसका लाब उठा सकें तो दोस्तो यह थी हमारी वीडियो उमीद करता हूँ कि आपको हमारी यह वीडियो पसंदाई होगी प्लीज हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए धन्यवाद